हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 12 जनवरी 2022 के डेली pib analysis के साथ। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, आप देखिएगा ध्यान से। आज का पहला आर्टिकल है ministry of skill development and entrepreneurship, इन्होंने ईयर एंड रिव्यू जारी किया है, यानी 2021 में क्या-क्या काम किया है इन्होंने वो जारी किया है। हालांकि मेन स्कीम है हमारे लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना फेज थ्री, थ्री पॉइंट ज़ीरो, तो इसके विषय में ही इस आर्टिकल में डिस्कस करेंगे हम लोग। देखिए, ministry of skill development and entrepreneurship, इन्होंने क्या किया, जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 लॉन्च कर दिया, यानी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा फेज लॉन्च कर दिया। ये जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 थी, ये सारे इसके ऑब्जेक्टिव थे, यानी उद्देश्य। इन सारे ऑब्जेक्टिव्स में देखिए दो बहुत खास हैं। पहली बात तो 8 लाख युवाओं को ट्रेनिंग देना। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो 3.0 थी, इसके तहत आठ लाख, आठ लाख युवाओं को ट्रेनिंग देना था। साथ ही साथ प्राइवेट सेक्टर की हेल्प से स्किल सेंटर जो थे उनको प्रमोट करना था। जो प्राइवेट सेक्टर है उसकी हेल्प लेके स्किल सेंटर्स को प्रमोट करना था। तो 8 लाख युवाओं को स्किल देना था प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 के तहत। तो दिसंबर आ गया, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 चल रहा है। इसके तहत 3.74, कितना 3.74 लाख, यानी 3.74 लाख जो लोग हैं इनको इनरोल किया जा चुका है, जिसमें से 3.36 लाख जो है ट्रेनिंग पा चुके हैं, 2.23 लाख जो है असेसमेंट हो चुका है उनका, और 1.65 लोगों को सर्टिफिकेशन मिल चुका है। सर्टिफिकेशन की तो पूछिए ही मत, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना में बता दूं आपको, जो सर्टिफिकेट पाते हैं वो ऐसे ही पा जाते हैं, 2000 रुपये 3000 रुपये देख के पा जाते हैं। इवन जब ऑडिट वाले आते हैं तो क्या होता है पता है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना सपोज करिए दो सेंटर हैं और एक बंदे के पास अथॉरिटी है वो सेंटर रन, रन करने की, और उसको मिला है सिलाई सेंटर, ठीक है, तो वो सिलाई मशीन इस सेंटर पे भी वही रखता है, उस सेंटर पे भी वही रखता है। जब ऑडिट वाले आते हैं तो जब इस सेंटर पे आते हैं तो सिलाई मशीन वही दिखा देता है, बाद में उठ के वहाँ चली जाती है, वही दिखा देता है, क्योंकि भैया ऑडिट वाले भी वैसे ही हैं और ये ट्रेनिंग लेने वाले भी वैसे ही हैं। तो क्या कर सकते हैं भैया, जिकर नाथ भोलेनाथ वो नाथ कैसे होई, ऐसे करके एक भोजपुरी में कहावत है। तो बाकी हम भोजपुरी की कहावत में नहीं जाते हैं, हम देखते हैं वापस ये संकल्प स्कीम 3.0 लॉन्च कर दी गई है। उसके अलावा संकल्प स्कीम के विषय में हम लोग जान लेते हैं, क्योंकि 3.0 है तो जायज़ है कि पहले तो कुछ और लॉन्च किया गया होगा। 2018 में संकल्प स्कीम इसको लॉन्च किया गया, मार्च 2023 तक चलनी है, फेज़ 3 को मिला लें। संकल्प स्कीम सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, वर्ल्ड बैंक की मदद से लॉन्च की गई है। संकल्प स्कीम में 250 मिलियन डॉलर दिए गए हैं। कितने? 250 मिलियन डॉलर। किसकी वजह से? वर्ल्ड बैंक द्वारा। संकल्प स्किल के स्कीम के तहत लोगों का शॉर्ट टाइम स्किल इन्हांसमेंट करना है, यानी आईटीआई जैसे इंस्टीट्यूट पर भी फोकस किया जा सकता है संकल्प स्कीम के तहत। तो संकल्प स्कीम और एक और है स्ट्राइव स्कीम, पहले ये देख लीजिए, Mahatma Gandhi national fellowship programme, इसको संकल्प के तहत लॉन्च किया था। फिर स्ट्राइव स्कीम आ जाती है आप, स्ट्राइव मतलब skill strengthening for industrial value enhancement. Strive scheme को 2017 में लॉन्च किया गया। स्ट्राइव स्कीम याद रखिएगा, 127 गवर्नमेंट आईटीआई को सिलेक्ट किया गया स्ट्राइव स्कीम के तहत और वहाँ पर ट्रेनिंग देनी थी, साथ ही साथ आईटीआईज में जो क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग है उसको इम्प्रूव करना था। हालांकि फीमेल फोकस ज़्यादा रहा आपका स्ट्राइव स्कीम के तहत। बाकी यहाँ देख लीजिए, मेरे ख्याल से ये इंपॉर्टेंट नहीं, इतना ज़्यादा डाटा आपसे नहीं पूछेंगे। स्ट्राइव स्कीम में आईटीआई पर फोकस किया गया, ठीक है। संकल्प स्कीम में आईटीआई के साथ साथ शॉर्ट टाइम ट्रेनिंग पर भी फोकस किया गया। संकल्प स्कीम आपकी वर्ल्ड बैंक रिलेटेड या फिर एफिलिएटेड स्कीम है, याद रखिएगा 2023 तक। फिर आता है टॉप्स में, टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम में पांच गोल्फर सेलेक्ट किए गए हैं, जिसमें अदिति अशोक भी शामिल हैं। अदिति अशोक याद होगा टोक्यो ओलंपिक 2020 में ऐसा लगा था कि एक मतलब कि अदिति अशोक को हम लोग जानते नहीं थे और ऐसा लग रहा था कि हम लोग गोल्फ में जो है कोई मेडल पा जाएंगे, इवन गोल्ड का भी हम लोग सोच रहे थे पा जाएंगे। तो अब देखिए हमारे देश की निष्क्रियता, लोगों में एनर्शिया छाई हुई है। मैं दिखाता हूँ कैसे आपको। पांच गोल्फर सेलेक्ट किए गए हैं जिसमें अदिति अशोक शामिल हैं, इसमें top scheme target Olympic podium scheme. जब ये स्कीम लॉन्च की गई थी तो इसका उद्देश्य क्या था? ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करना जिसमें ग्रोथ पोटेंशियल है, जो ओलंपिक में क्या मेडल जितवा सकते हैं। लेकिन टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम में हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि बंदा अपनी मेहनत, अपने पैसे, मतलब कि सारे एफर्ट खुद करने के बाद वहाँ पहुँचता है, फिर उसको टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम में सेलेक्ट किया जाता है। जैसे आपकी अदिति अशोक के साथ हुआ, और वो जो फेंसर थी, मुझे उनका नाम नहीं याद रहा, फेंसर, उनको अब दिया गया है आठ लाख रुपए। तो इस तरह से हमारे देश में होता है, स्कीम बंद तो जाती हैं, जैसे आपकी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, वैसे आपकी top scheme target Olympic podium scheme, सब भैया डॉक्यूमेंटेशन का काम है बस। अदिति अशोक अगर इतना हाईलाइट नहीं होती तो ये टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम में आती ही नहीं। अब देखिए, उसके अलावा मोहम्मद आरिफ खान, इन्होंने विंटर ओलंपिक में अपनी जगह बना ली है, इंडिया के फर्स्ट अल्पाइन स्कायर हैं, इसीलिए मोहम्मद आरिफ खान को भी टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम में शामिल कर दिया गया। तो टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम अब हम लोग आगे पढ़ेंगे, बनी किस लिए थी और हो क्या रहा है। अदिति अशोक इंडिया की फर्स्ट गोल्फर हैं जो यहाँ तक पहुँची हैं टोक्यो ओलंपिक में, हाईलाइट हुई, इसीलिए भैया आज टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम के तहत इनको फ़ायदा मिल रहा है। बेंगलुरु से बिलोंग करती हैं Aditi Ashok. Target Olympic podium scheme जुलाई 2014 में लॉन्च की गई, नेशनल स्पोर्ट डेवलपमेंट फंड के अंतर्गत इसको लॉन्च किया गया।
Target Olympic podium scheme ministry of youth affairs and sport का इनिशिएटिव है। इसका पर्पस क्या था टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम का? टू आइडेंटिफाई, पहचान करना, groom and prepare potential medal prospect, लोगों को पहले पहचान करना और उनका जो मेडल प्रॉस्पेक्ट है उसको ग्रूम करना, प्रिपेयर करना उनका पोटेंशियल कि भैया वो मेडल जीत पाए। कहाँ? ओलंपिक और पैरालंपिक गेम में। तो क्या टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम जो ये ऑब्जेक्टिव लिखा है इसको अचीव कर रही है? नहीं। आप मेहनत करके जाइए, अदरवाइज इस दुनिया में, इस देश में कोई आपको देखने वाला नहीं है। Target Olympic podium scheme financial assistant provide करेगी। जब आप जाके टोक्यो ओलंपिक जैसे यानी इंटरनेशनल इवेंट में आप गेम खेलाओगे तब आपको फिनेंशियल असिस्टेंट दिया जाएगा। तो क्या करें उसका? टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम के तहत जो नेशनल स्पोर्ट डेवलपमेंट फंड है उसमें से 50% एक्सपेंडिचर आता है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा USA, United State of America, इसको मैंगो जाने हैं, आम जो है उसका निर्यात होना है। लेकिन यूएसडीए जो यूएस का डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है, भाई ये अप्रूवल देता है कि हाँ ये मैंगो जाने हैं, तभी अमेरिका में ये मैंगो जाते हैं। तो 2020 में यूएसडीए नहीं आ पाया था, लेकिन अब इंडिया ने यूएसडीए का अप्रूवल हासिल कर लिया है और मैंगो जाएंगे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से। तो यूएसडीए का अप्रूवल आ गया है इंडिया में, ताकि हम लोग मैंगोज़ को एक्सपोर्ट कर पाए यूएसए के लिए। देखिए इंडिया का जो मैंगोज़ है वो यूएसए के लिए जाता है, लगभग 800 मीट्रिक टन मैंगो गया है 2017-18 में। अब क्या ये भी पूछेंगे? बिल्कुल नहीं पूछेंगे, और ज़रूरत भी नहीं हमें ये पढ़ने की। अगर पढ़ना थोड़ा सा बेसिक आइडिया बायलैटरल ट्रेड का हो जाना चाहिए। देखिए इंडिया और यूएस के बीच में लगभग नाइन्टी बिलियन डॉलर का ग्रॉस फिगर में रखिए, नाइन्टी बिलियन डॉलर का क्या होता है, व्यापार होता है। इंडिया का जो यूएस से व्यापार है वो सरप्लस कंडीशन में है। इवन सबसे ज़्यादा सरप्लस कंडीशन किसके साथ है? यूएसए के साथ है इंडिया की। तो कितनी अजीब सी वो है। यूएसए इंडिया का सिक्स लार्जेस्ट, सॉरी जो इंडिया है वो यूएसए का सिक्स लार्जेस्ट, छठवां सबसे बड़ा सप्लायर है प्रोडक्ट का। नेक्स्ट आर्टिकल हम लोग देखते हैं। हाल ही में एडिबल ऑयल जो है हमारा खाद्य तेल, उसका प्राइस डिक्रीज़ हुआ है। गवर्नमेंट ने कई सारे मेजर्स लिए हैं, तो जो एजेंसीज़ हैं या कंपनियां हैं उन्होंने भी भैया अपने प्राइस जो है डिक्रीज़ कर दिए। इंडिया लार्जेस्ट इंपोर्टर है एडिबल ऑयल का। जो डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट है इंडिया की वो डोमेस्टिक डिमांड से ही पूरी होती है, ऐसा नहीं है। सिक्सटी परसेंट, लगभग सिक्सटी परसेंट जो इंडिया की डिमांड है डोमेस्टिक, उसको इंपोर्ट से कंप्लीट किया जाता है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देख रही है कि पिछले एक साल से एडिबल ऑयल के जो प्राइस थे वो काफ़ी ज़्यादा हाई थे, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कई सारे सेस ड्यूटीज़ इनको कम कर दिया है, जिसकी वजह से एडिबल ऑयल के प्राइस कम हो गए। यहाँ पे एक बात देख लीजिए आप, National mission on edible oil लगभग ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए इसके लिए अनाउंस किए गए। National mission on edible oil जो कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन या फिर अंडमान निकोबार द्वीप के लिए है। इस ग्यारह हज़ार करोड़ में से आठ हज़ार आठ सौ चौवालीस करोड़ कौन देगा? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और दो हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ कौन देगा? स्टेट गवर्नमेंट। ठीक है, तो ये आप थोड़ा सा नोट कर सकते हैं। हालांकि यहाँ देख लीजिए पाँच परसेंट एग्री सेस कटा है, बाकी ये क्या है ये इतना तो नहीं डीप पूछेंगे क्योंकि क्रूड ऑयल पे अलग आपका कटा है और एडिबल ऑयल पे अलग कटा है, आरबीडी जो पाम ऑयल है उस पर अलग कटा है, तो इसलिए आपसे इतना नहीं पूछेंगे डीप में। हाँ, national mission on edible oil इसके विषय में ज़रूर पूछेंगे, जो कि एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है north eastern region Andaman Nicobar द्वीप समूह पर फोकस करती है national mission on edible oil. देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इसको लॉन्च किया। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है national mission on edible oil oil palm. ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए दिए गए हैं पाँच वर्षों के लिए, पाँच वर्षों के लिए ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए। अभी बताया मैंने कि सेंटर और स्टेट का कितना कितना रेशियो है। National mission on edible oil target क्या है? दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक जो ऑयल पाम कल्टीवेशन लैंड है उसमें 6.5 लाख हेक्टेयर को ऐड करना। कितना? Six point six point five lakh hectare. तो ऑयल पाम कल्टीवेशन दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक कितना हो जाएगा? दस लाख हेक्टेयर हो जाएगा, याद रखिएगा। और इसको दो हज़ार उनतीस तीस तक बढ़ाकर 16.7 लाख हेक्टेयर करना है। इसके अलावा national mission on edible oil में वायबिलिटी गैप फार्मूला भी बनाया गया है। ये एक एमएसपी टाइप का मैकेनिज्म होगा पाम ऑयल के लिए, जिसमें क्रूड ऑयल पाम, जो क्रूड पाम ऑयल है उसका 14.3% जो प्राइस है वो फिक्स कर दिया जाएगा और इसको बाद में 15.3% तक कर दिया जाएगा। North eastern region, Andaman region, अगर यहाँ पर आप पाम ऑयल का कल्टीवेशन करते हैं तो पाँच करोड़ रुपए की हेल्प प्रोवाइड की जाएगी पाँच मिलियन टन पर हेक्टेयर का उत्पादन करने पर। National mission on palm oil, इसमें दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक जो पाम ऑयल प्रोडक्शन है डोमेस्टिक उसको तीन गुना करना है ग्यारह लाख मिलियन टन तक, तो ये आप याद रखिएगा। आज का लास्ट आर्टिकल है इंडिया स्किल 2021। ये नेशनल कंपटीशन हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया है। 270 विनर रहे हैं, इकसठ को गोल्ड मिला है, 77 को सिल्वर मिला है। इंडिया स्किल 2021 कंपटीशन को टॉप किया है ओडिशा ने, 51 विनर्स रहे हैं। तो इंडिया स्किल 2021 ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया? ये कंपटीशन है इंडिया स्किल 2021 कंपटीशन, इसको नई दिल्ली के तालकटोरा कटोरा स्टेडियम में जो है ऑर्गेनाइज किया गया। इस कंपटीशन में 26 स्टेट्स के पार्टिसिपेंट ने 500 ज़्यादा लोग जो थे प्रतिभागी, उन्होंने पार्टिसिपेट किया। तीन से पाँच जनवरी तक ऑर्गेनाइज किया गया। एट स्किल्स इनको चेक किया गया। इस दौरान 59 जो है, बाकी ये 59 इसको गोल्ड मेडल मिला, 1 लाख का प्राइज़, जो गोल्ड मेडलिस्ट है उनको 1 लाख का, सिल्वर मेडलिस्ट को 75,000 का, और बाकी जो हमारा थर्ड मेडल था ब्रॉन्ज, उनको 50,000 का प्राइज़ मिला। इंडिया स्किल 2021 तीन नए स्किल शामिल किए गए हैं, ये याद रखिएगा। इंडिया स्किल 2021 कंपटीशन में तीन नए स्किल शामिल किए हैं, yoga, shoe making, garment making, ये तीन नए स्किल इसमें शामिल थे। उड़ीसा ने सबसे ज़्यादा इंडिया स्किल कंपटीशन में अवार्ड जीते हैं 51 के आसपास, ठीक है। सेकंड केरला है, थर्ड है महाराष्ट्र, ये देख लीजिए आप, लेकिन ये आपसे नहीं पूछेंगे। तो आज बहुत कम आर्टिकल थे, मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।